भारतीय डाक विभाग की तरफ से जितनी भी यहाँ पर भर्तियाँ हुई थी उसके रिजल्ट जो है यहाँ पर धीरे धीरे करके जारी भी हो रहे थे। तो यहाँ पर ऐसा क्या हुआ कि फिर से जो है भारतीय डाक विभाग यहाँ पर रिजल्ट को जारी करने के लिए निर्देश दे दिया है ऑफिशियल वेबसाइट पर। और यहाँ पर ऐसा क्या हुआ कि जो है संशोधित रिजल्ट जारी करने का फैसला यहाँ पर भारतीय डाक विभाग ने लिया है। और रिजल्ट जो जारी किया जाएगा संशोधित वो रहेगा सोमवार का दिन, यानी कि कल के डेट में इसे जारी किया जाएगा। तो अभी तक जितने रिजल्ट यहाँ पर जारी हुए हैं क्या उन सभी का यहाँ पर कैंसिल होगा या फिर जितने भी उसमें सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उन सभी का लिस्ट में नाम दोबारा से आएगा या नहीं, तो इसी पर दोस्तों चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। तो बने रहें इसी वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर नोटिफिकेशन भी इनेबल करके रखें ताकि सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बराबर समय पर मिलती रहे। अगर यहाँ पर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिस्ट में मिल जाएगा, उसे भी ज्वाइन कर लें, आपको आसानी होगा पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने में। तो सबसे पहले चलेंगे वेबसाइट पर। जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि यहाँ India post G D S online dot G V dot in के हम ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं और इस पर आप चलती हुई नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं। Assam, Chhattisgarh, Haryana, Himachal Pradesh, north east, Orissa, Punjab and Uttarakhand circle short listed candidate list for document verification is released. और यहाँ पर देखेंगे this site is open for registration and application submission P W D वगैरह। तो यहाँ पर आप देखेंगे अपडेट करके न्यू यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन दिखाई देगा। यहाँ पर देख रहे होंगे अपडेट करके इस तरीके से नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो अभी आप अगर यहाँ पर इंग्लिश नहीं समझ पा रहे हैं तो आप सिंपल क्या करेंगे, यहाँ आएंगे, आप अपने ऊपर की तरफ यहाँ पर थ्री बिंदु पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ट्रांसलेट का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ ट्रांसलेट पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देखेंगे आप यहाँ पर हिंदी ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों कि ये हिंदी में हो चुका है, अब आपको आसानी होगा समझने में। अब इसमें देखिए कि इन्होंने यहाँ पर नोटिफिकेशन में बताया क्या है कि जीडीएस चक्र चौथा के परिणाम संशोधित प्रारूप में प्रकाशित करने का निर्णय लिया गया है। जो रिजल्ट इन्होंने जारी किया है उसे संशोधित करके जो है परिणाम को फिर से प्रकाशित करने का इन्होंने निर्णय लिया है, जिसमें डाकघरों के नाम, पद का नाम और दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाए गए उम्मीदवार का कट ऑफ प्रतिशत विवरण के साथ पहले से ही उपलब्ध कराया गया है। असम, छत्तीसगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तर पूर्व, उड़ीसा, पंजाब और उत्तराखंड सर्कलों के लिए संशोधित प्रारूप में परिणाम सोमवार को उपलब्ध कराया जाएगा। आगामी सभी परिणाम संशोधित प्रारूप में प्रकाशित किए जाएंगे। अभी क्या था कि यहाँ पर दोस्तों कुछ कैंडिडेट के कमेंट ये रहे थे कि जिनका यहाँ पर मार्क्स अच्छे थे, क्योंकि जो वैकेंसी ये निकली थी इसमें मार्क्स के हिसाब से, यानी कि यहाँ पर हम बात करें हाई स्कूल इंटर के जितने आपके परसेंटेज अगर अधिक होते हैं तो इसमें आपका सिलेक्शन किया जाएगा, ऐसा इसमें जो है निर्णय लिया गया था डाक विभाग की तरफ से। तो इसमें क्या हुआ था कि जिनके अच्छे मार्क्स थे, जिनके अच्छे परसेंटेज थे, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था और जिनके कम मार्क्स थे, जिनके परसेंटेज जो है कम थे, उनका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया था। जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर जो अच्छे कैंडिडेट थे, जो जिनका मार्क्स अच्छे थे, परसेंटेज उनकी अच्छी थी, उनका सिलेक्शन ना होने के कारण जो है यहाँ पर रिजल्ट में गड़बड़ी को देखते हुए इसे फिर से जारी करने का निर्णय लिया गया है, जिसे संशोधित कर सोमवार को जारी किया जाएगा और आप उसे यहीं से ही डाउनलोड कर पाएंगे अपने ऑफिशियल वेबसाइट की मदद से। तो इसमें प्रारूप बता दिया गया है। अब क्या होगा कि यहाँ पर जो कट ऑफ वगैरह बनेगी और इसमें अगर कोई कैंडिडेट सिलेक्ट होगा तो, तो वो किस पोस्ट पर सिलेक्ट हुआ है और किस जगह पर सिलेक्ट हुआ है और उसका कट ऑफ कितना उसमें आया है और यहाँ पर वह जो है उसके परसेंटेज कितने बने हुए हैं, सब कुछ डिटेल जो है उसमें सीरियल वाइज दी जाएगी। जैसे कि यहाँ पर पुरानी भर्तियाँ जो हुई थी यूपी में या फिर और उत्तराखंड में, तो आप देखेंगे उसके रिजल्ट में सब कुछ जानकारी आपको दिखाई जो है दे देता था उस वीडियो फाइल में, लेकिन इस फाइल में सिर्फ कैंडिडेट के नाम ही आए थे। तो ऐसा जो है कल जब जारी होगा तो उसमें सारी डिटेल जो है उस वीडियो फाइल में दी जाएगी। अब यहाँ पर 16% के ऊपर या फिर 70% के ऊपर के लोगों का सिलेक्शन या फिर इस तरीके से कट ऑफ यहाँ पर हो सकता है। बहरहाल दोस्तों जो जारी होगा कल के पीडीएफ में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे जब आप अपना यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट डाउनलोड करेंगे तो यहाँ से आप अपना डाउनलोड कर पाएंगे शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स। इस पर आप क्लिक करेंगे, देखिए तो यहाँ पे इस तरीके से इन सभी का यहाँ पर जारी हो चुका है, जिसमें असम, छत्तीसगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट, उड़ीसा, पंजाब, उत्तराखंड। तो इसमें जैसे कि इस तरीके से अगर आप क्लिक करेंगे तो इसका जो पीडीएफ फॉर्मेट है वो डाउनलोड हो जाएगा। देखिए डाउनलोड होने के बाद पीडीएफ फॉर्मेट आपके सम्मुख ओपन भी हो जाएगा। तो इसमें देखिए आपको कई सारी खामियां नज़र आ रही हैं इस रिजल्ट में, जैसा कि आप इसमें सिर्फ देख पा रहे हैं डिवीजन, रजिस्ट्रेशन नंबर और कैंडिडेट नेम और जेंडर और कम्युनिटी, उसके बाद डॉक्यूमेंट टू वेरीफाइड विथ। तो आपको जो है अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए कहाँ पे जाना है, ये सिर्फ इतनी ही जानकारी दी गई थी। लेकिन यहाँ पर दोस्तों जो पुराने रिजल्ट जारी हुआ करते थे तो उसमें आपका यहाँ पर जो है आ, ये भी बताया जाता कि आप किस पोस्ट पर जो है चयनित हुए हैं और आपका पोस्ट क्या है, आप किस जगह पर जाना है और आपका यहाँ पर कट ऑफ कितना रहता है और यहाँ पर परसेंटेज भी दिया रहता है कि कितनी आपकी परसेंटेज है। तो यही सब जो है गड़बड़ी होने के नाते जो है यहाँ पर रिजल्ट को फिर से जारी करने का संशोधित करके फैसला लिया गया है डाक विभाग की तरफ से, जो कि कल जारी किया जाएगा। तो इसलिए दोस्तों कल के लिए यहाँ पर आप तैयार रहें, जैसे जारी होगा पीडीएफ आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें काफ़ी कुछ जानकारी आपको देखने को मिलेगी इस रिजल्ट के अलावा। आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिल चुका होगा और काफ़ी कुछ क्लियर भी हो चुका होगा। ऐसी वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल से जरूर जुड़े रहें।